आपके पास vivo v29 है, 29e, 29 pro कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे data limit set kaise kar सकते हैं फ़ोन में, तो इसके लिए स्क्रॉल करके जाएंगे सेटिंग पे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा, नेटवर्क एंड इंटरनेट पे क्लिक कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पे आपको इस पे क्लिक करना है। सिम कौन से सिम पे लगाना है वो सिम चूज़ कर लेंगे। data usage पे क्लिक करना है, इस टाइप से ऑप्शन आएगा, यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। सबसे पहले यहाँ पे डेट सेलेक्ट कर लेंगे कि कौन सी तारीख पे आपने रिचार्ज करवाया है या फिर आपका पोस्टपेड बिल का कनेक्शन है तो कौन से दिन जनरेट होता है, तो ऐसे करके सेट पे क्लिक कर लेंगे। और यहाँ पे set data warning आपको चाहिए तो ऑन रखेंगे। अब यहाँ पे इसे ऑन कर देंगे ना तो यहाँ पे टोटल रिचार्ज लिख देंगे कि कितना रिचार्ज आपको मिला है टोटल। तो अगर टोटल आपको पाँच जी बी मिला है पर मंथ का या ईयरली जो भी है, तो यहाँ पे ना जी बी एम बी के फॉर्म में आप लिख के सेट कर लेंगे। अब data warning कितने जी बी पे चाहिए वो लिख लेंगे, तो यहाँ पे जैसे कि दो जी बी लगा लेंगे। अगर टोटल पाँच जी बी है तो तीन जी बी खर्च हो जाएगा, दो जी, दो जी बी खर्च हो जाएगा, दो जी बी पे आपको वार्निंग मिलनी स्टार्ट हो जाएगी कि बाकी की तीन जी बी आप बचा सकते हैं बात के लिए, सेट पे क्लिक कर देंगे। अगर एक दिन आपको ये data limit set करना है जैसे आज आज के लिए, तो यहाँ पे आप कर सकते हैं, ठीक है। और ये पर डे आप चेंज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, या फिर पोस्टपेड कनेक्शन है तो आप लगा सकते हैं यहाँ पे पर मंथ का, या फिर आपका टोटल रिचार्ज जो अमाउंट मिला है साल भर का रिचार्ज करवाया है तो भी आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो तीनों लोग यहाँ पे आ, मतलब तीनों सिचुएशन में हम अलग-अलग सेट कर सकते हैं। और यहाँ पे ना जैसे कि मैंने पाँच जी बी सेलेक्ट किया है, सेट किया है, तो पाँच जी बी के अलावा हो सकता है आपका रिचार्ज ज़्यादा हो या कम हो, तो जो भी टोटल अमाउंट है वो आप यहाँ पे डालेंगे। इसको देख के कॉपी मत कीजिए, ठीक है। आपके अलग-अलग रिचार्ज के अकॉर्डिंग आपका data limit set होता है, उसको आप कैलकुलेट कर लेंगे कैलकुलेटर पे जाके। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।